हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन की भर्तियों को लेकर बड़ी खबर आ रही है। HSSC Exam Date का जो वायरल नोटिस हो रहा था, जिसमें 6 मार्च से लेकर 30 मई तक की Exam Date दी गई थी, उसके बारे में भी एचएसएससी चैयरमैन ने बड़ा बयान दिया है। और दूसरा, जो एचएसएससी की नई भर्ती निकाली गई थी, उसके बारे में भी एक बड़ा कन्फ्यूज़न दूर किया है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं दोनों खबरों के बारे में जानने के लिए तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे चैनल पर हरियाणा के सभी जिलों की ऑनलाइन व ऑफलाइन भर्तियों के बारे में व सभी विभागों की डीसी रेट भर्तियों के बारे में रेगुलर जानकारी प्रोवाइड करवाई जाती है। और इसके अलावा एचएसएससी या एचपीएससी की भर्तियों से रिलेटेड जो भी नया अपडेट आता है उसके बारे में तुरंत आपको जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाती है। इसलिए अगर आप भी सही और विश्वसनीय अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। चलिए अब देखते हैं आज की बड़ी खबर। वापस नहीं लिया पीजीटी संस्कृत का विज्ञापन, 534 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन 16 फरवरी से भरे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, कल के न्यूज़पेपर में खबर आई थी कि जो नया विज्ञापन जारी किया गया है एचएसएससी की तरफ से एक स्लैश दो हज़ार इक्कीस एडवर्टाइजमेंट, उसको वापस ले लिया गया है। लेकिन आज ये कन्फ्यूज़न भारत भूषण भारती जी ने दूर कर दिया है। चलिए खबर पूरी देख लेते हैं। हरियाणा सरकार ने पीजीटी संस्कृत के लिए जारी विज्ञापन वापस नहीं लिया है। कुछ अखबारों में शुक्रवार को गलत खबर प्रकाशित कर दी थी कि नया विज्ञापन वापस ले लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, कल हमने भी उस खबर के ऊपर वीडियो बनाया था जो न्यूज़पेपर में दी गई थी, और एक न्यूज़पेपर में नहीं, दो तीन न्यूज़पेपर में एक खबर आई थी कि जो नया विज्ञापन है वो वापस ले लिया गया है। उसी कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए भारत भूषण भारती जी ने यह बयान दिया है। उन्होंने शुक्रवार को देर शाम दैनिक सवेरा को बताया कि आयोग ने पीजीटी संस्कृत के 534 पद जो गत बुधवार को विज्ञापित किए थे, उन्होंने कहा कि आयोग ने 2015 में जो जारी विज्ञापन था उसको वापस लिया है, न कि नए विज्ञापन को, क्योंकि प्रदेश सरकार ने 2015 में जारी विज्ञापन के पीजीटी संस्कृत के 626 पद वापस लिए थे और उसी दिन नए 534 पदों पर भर्ती करने का आग्रह पत्र भेजा था। उन्होंने कहा कि हाई कोर्ट में 2015 के विज्ञापन के पदों से संबंधित मामला लंबित है और उसमें प्रदेश सरकार ने जानकारी दी है कि 2015 में जारी विज्ञापन वापस ले लिया है। हाई कोर्ट में अब अगली सुनवाई 2 मार्च को होगी। भारती ने कहा कि अब नए 534 पदों पर भर्ती प्रक्रिया 16 फरवरी से शुरू होगी। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन 16 फरवरी से 3 मार्च 2021 तक भरे जाएंगे। उन्होंने कहा कि इसके लिए 14 मार्च 2021 को ओएमआर या ऑनलाइन लिखित परीक्षा हो सकती है। उन्होंने बताया कि 90 अंकों की लिखित परीक्षा होगी, जबकि 10 अंक सामाजिक आर्थिक मानदंड के होंगे। और इस भर्ती के लिए आज आयोग ने एक नोटिस भी जारी किया है, जिसका भी वीडियो हमने बना दिया है और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उसमें जो पुरानी भर्ती वाले कैंडिडेट थे 2015 वाली भर्ती के, उनको एज और फीस में छूट दी गई है।
एचएसएससी ग्राम सचिव या अन्य पदों के लिए जो लिखित परीक्षा होनी है, उसके लिए भारत भूषण भारती जी ने कहा है कि इसके लिए जिला उपायुक्तों को पत्र लिखकर कहा गया है कि वे अपने अपने जिलों में लिखित परीक्षा के इंतजाम करें। इसका मतलब ये है साथियों कि जो लेटर वायरल हो रहा था वो लेटर सही है। उन्होंने आगे कहा कि जैसे ही इंतजाम हो जाएंगे लिखित परीक्षा का शेड्यूल जारी किया जाएगा। फिलहाल किसी भी परीक्षा की तारीख तय नहीं की है। साथियों, हमने ये वीडियो एक स्लैश दो हज़ार इक्कीस वाली जो भर्ती थी उसका कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए ही बनाया है, इसलिए सभी साथी जो एलिजिबल हैं वो उस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन ज़रूर करें। वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।